साथ श्याकाल दोस्तों, वेलकम टू डोर स्टैप एजूकेशन पॉइंट, उमीद करदां तुसी सारे वधिया होने हैं, अज दी पैडागोजी दी क्लास विज अंगरीजी पैडागोजी दे कुछ प्रशना नों डिस्कस करें जा रहे हैं, एक क्लास तो डे, पिया स्टैट सीटेड एकजामली काफी इंपोर्टैंट है है, शो शुरू करते हैं, अज दी अपनी कलास नों, ख्लास नों शुरू करतो पहलना चैनल नों सब्सक्राब जरूर करना है, एंड शरूर हैं, दोस्तों, जेकर तुसी अपनियां इना कलासेज नों बड़े हित्तियान समझ सब्सक्राइब करना तुसी समझ के सब्सक्राइब करना है तो दोस्तों समाता मैं ज्यादा खराब नहीं करूंगा अपना इस पुछा जा रहा है विच अफ दे फॉलाइंग स्टेटमेंट इस नौट ट्रू टीचिंग ओफ लिट्रेरी टेक्स्ट इन डेंग्वेज क्लास्रूम यह आपकी कर रहे हैं कि एह हो जी केड़ी स्टेटमेंट है गी यह जड़े की गलत है गी यह केड़े रिकार्डिंग का ल अंग्रेजी पड़ा रहे हैं क्योंकि आपका पड़ की रहे हैं अंग्रेजी पड़ागोजी पड़ रहे हैं ति एदे विच जदों भी आपा बच्चा नूब पड़ा रहे हुने हैं ति आपा लिट्रेरी टेक्स्ट बच्चा नूब पड़ा रहे हैं ति केड़ी literal text आर for appropriate pleasure and enjoyment कि जड़ां literary टेक्स हुं दे ди यही इनूँ आपका अनू की करना जाहिधा है इनूँ आपकानों मतलब बचया लेज़ेost ने जड़ा हुन्वन दे ए अपर इनूपड होनिया जड़ा या जड़ा भी अपा D, Literary Text Developed Critical Thinking कि Literary Text नाल बच्चेयां दिया जड़ियां Critical Thinking है गयाने यह भी डिवलप हुन दियाने तो दोस्तों दस्तों एदा जवाब की होगा जेकर आपा एदे विच सही जवाब दी गाल करिये तो जड़ियां Literary Text हुन दियाने अपां कदे भी A नहीं कहांदे कि इना नूँ अपां Literary Text शुड भी यूस्ट टू टीच ग्रामर की ग्रामर पड़ा ओनली अपां सिर्फ एदी वर्तों नहीं करनी हुन दी एद राही अपां पैड़ा को जी वेचे ग्रामर की ज़ादा जोर दिननी है सो एदे वेचे जड़ा तो अप्शन नंबर B, C दे, D है गया सही True Teaching of Literary Text दी ज़दों आपां गाल कर दिया बट ज़दों आपां गाल कर दिया Option नंबर A दी Option नंबर A दे वेचे लिखे होया कि Literary Text should be used to teach grammar सो एगल इना ने की लिखी हुई है गलत लिखी हुई है सो Option नंबर A इस दा सही आंसर बाकि Option नंबर B चे लिखा सका है कि जड़े Literary Text हुन दिया Appreciation ली, Pleasure ली, Enjoyment ली यह गल ठीक है Literary Texts are input for language learning Inputs method दो पता ही है जड़े वेच आपां reading कर दे हैं Reading तो बाद आपां कोई भी लिसनी कर रहे हुनिया So ए सब कह सकते हैं कि Input language learning And D भी सही है कि Critical thinking नो develop कर रहे भी आपां की कर दे हुनिया वे Literary Text पर हुनिया So Option नंबर A जड़े का गलत जवाब है गाजी चल दे हैं जे इस दिन आड़ी अपां अगली प्रशन ते अगला प्रशन पुछ रहा है तो नो Ravi reads an article from a newspaper So as to present the overall idea of the text to his group The next day what is his reading known as मतलब की Ravi नामदा के लड़का है जिनने अखबार विच्छो एक article पढ़िया मतलब की overall idea जड़ा है वो मतलब ले रहा हो To present the overall idea of text मतलब उस article दे विच्छे जो कुछ भी लिख्या सेगा मतलब की एक जड़ा बरवी नामदा बच्चा कोई अखबार विच्छो ने article पढ़िया overall idea लेंड ली के दे विच्छ लिख्या की है So OGD reading कर रहा है मतलब readings दिया काफी सारी है टाइप सुन दिया ने कि अपढ़ अल्ड़े डिसकस कीता हुआ इस दे विच्छ दस्यों की एस लिटिंग होई की टी ओ लिटिंग बिटूइन दा लाइन सही जवाब बाट फिर विच्छ देड़ा तो अड़ा सही जवाब होगा है वो होना है option number D जदो आपां गाल कर दें किसे भी paragraph वेच जदो आपां कोई जर्नल आइडिया लेंड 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 आपां शेती समराइज कर लेंड नहीं अनुह आपां skimming दा नाम दिनने या जेकर आपां गाल करिये scanning दी जदो आपां कोई specific piece of information लबनी होए उनुह अपां की कहने है उनुह अपां scanning दा नाम दिनने है जिमें मानलो जिमें तो अडे कोड कोई tick आयां दिया है तिक्ट दे नार तुसी कर दे कियों तुसी बस वेस टिक्ट कटाई तुसी ओधे वेच में लिकी वेख दियों कि तो अडे के ने मतलब उनाने पैहे चार् समझे दे है उनुह अपां skimming दा नाम देने है उमीद कर दा इस प्रेशन नुह समझे होने है चल दे हैं जी अगले प्रेशन ते वर्ड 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 वन रिकोगुनाईज वाइल रेडिंग बट इस नॉट एबल टू यूज ऑन हर उन वट इस वकाबलरी नून आज कि मिलें यूज ऑन मेये जी एक थरह होटी है पासिव शहीं कि लांज पासिव वॉधी ओर्ड यूं और यूटिए चसे वर्ड यूर्ड वर्ड वर्ड शि---- उन्हानों तुसी एक्टेव वोकाइबलरी दा नाम दिनने यहा है बड़ जदो आपा पासे वकाइबलरी ती गाल करिये पासे वकाइबलरी ओकेशनली वर्ट जदो आपा यूज कर दें हैं जैवे कदे किसे ने कोई बमारी होगी तुसी ओ जड़ा वर्ड है तो उसी हर मेले पासेव वुकाइबलरी कि वर्ड जिना नों आपा रेकुकुनाईज कर लेने या, रिड कर लेने या, बट आपा उन्हा दी वर्तों नहीं कर दे, क्योंकि आपा डेली लाइफ एच उन्हा वर्ड दी वर्तों कर भी नहीं रहे, सो ओप्शेन नम्बर बी नों तुस्छी करों अधा कि B, I, C, S, D, Full Farm, दसो, तुसी की लगाउंगे, basic interpersonal communication skills, ए ता बन गया एक question, दूसरा question E, पुच्छा जा रहा, कि basic interpersonal communication skills, आर एक हुंदिया की ने, basic interpersonal communication skill, using language for here and now and on familiar topics, जा फिर option number B, using language for higher order thinking, जा फिर option number C, using language to convey abstract ideas, and concepts, या फिर option, बड़ी, using language for reporting, एक मेंट इनों में थोड़ा होते कारला, scientific research on a topic, so, एदी विस तो अड़ा जड़ा सही जवाब है, ओ कि होगा जी, जदुम आपना basic interpersonal communication skills, दी गाल कर दियां, ए basic skills हुंदियांने, जिना तुसी daily life, रोज ही इना दी वर्तो कर दियां, जे कर तुस है, so, option number A वे चीही तो अड़ा सही जवाब है, कि using language for here and now, and on familiar topic, मतलब आपा daily life वे जड़ा words दी, जिना communication skills दी वर्तो कर दियां, उन्हा नों आपा की कहनने है, basic interpersonal communication skills, तो सही जवाब केड़ा होया तो अड़ा, option number A, option number तुसी A नों कर लो, टेक ती आपा चाल दियां, अगल learn to write, कि अपा जदो राइटिंग कर रहे होनी है, तो आड़े तो ए पुछा जा रहे है, कि तुसी दसो, कि जदो भी आपा राइटिंग कर रहे होनी है, एक केड़ी अप्रोच दिया, कि ये product approach है, या फिर process approach है, या फिर communicative approach है, या फिर ए लेक्जिकल approach है, जदो तुसी आपन कर दे हैं यह प्रोडेक्ट परोच प्रोसे उप्रोच क्म्ख़िैंटर्प्र विप्र मिल लिख दे फिर लेख देयां फिर ओदेविच करेक्शन कर देयां फिर बाद विच जाके किने स्टेजिस लंगण तो बाद आपका एक फाइनल टेक्स्ट बनोनी है हना मतलब कि अपा जस्ट प्रोड़क्ट ते नहीं जोड़ देरे आपका किन्या सारिया स्टेजिस है इना ते उना थे मतलब आपका फोकस कर रहे होना राइटिंक देफेच फो ऑप्षीन नलमपर जेढ है तोड़ा एक ता जवाब गलत होगा जबंद आपका गल कर देएं ऑप्षीन बाद बबी दी कि एक प्रोसे सपरोच है यही है प्रोसेस अप्रोच विच अप्रोच थो राइटिंग को learner to undergo different stages of writing in order to learn to write so इन्हों आपा कहनने है जी process approach option number तुसी बी नो कर लोंगे ठीक ते आपा चल दे है जी अगले प्रशन ते अगला जड़ा प्रशन है अरूल राहूल ठीक है ना मतलब के एक परसन है राहूल नाम दा a teacher in his grammar class introduce rules of grammar item voice and tense first and make them understand how to form behaves how to use it in context he then gave lot of task for learner to practice the language item what is this process of teaching learning grammar known as मतलब एक राहूल नाम दा टीचर है गा ओ ग्रामबर पड़ा रहा बच्यानू ते ओने की किता पहला rules दसते grammar दे उस्तो बाद उने voice वगरा tense फिर उस्तो बाद की किता उने उनानों मतलब यूस करना सखाया बच्यानों हाना ते मतलब सारीयां करना समझाओन तो बाद उने फिर बच्यानों बहुत सारे जड़ी कम में गया ओ देते तो अड़ी तो एही पोचले आगा है कि एह जड़ीयां सारीयां गलना दसीयां गई है एक केड़ी कह सकते हैं केड़ी grammar है कि यह teaching learning grammar है कि यह इन्हों आपा कैन दे की है कि यह content language है procedural language है process language है या फिर इह declarative knowledge है कि यह जड़ी पीच जड़ा एदा तो अड़ा सही जवाब है गाजी ओकी होगा इदा सही जवाब है option number D इन्हों आपा declarative knowledge दा मतलब कहाँ दने है कि यह जड़ा सही जवाब होगा इदा की है गाजी कि जड़ों आपा गाला कर दिया है कि जड़ा teacher है गरामर class वेच पड़ा रहा है उन्हें मतलब पहला है declare करता rules वगरा दास्ते है उस तो बाद voice फिर tense इन्हों आपा declarative knowledge करने है so option number D जड़ा जवाब है गाजी ए तो अड़ा सही होगा है चल दिया अगले प्रशन ते which of the following is an input based task for language learning तो अड़े तो ए पुछले आ गया कि input based task केड़े हों दिया मतलब है कि इना option आ देवेच कितना किते तो आन्नों तेन output task विक्षण नों मिलनगे उन्तों सी output task लाब लो input task आपे लाब जाना आउटपूट टास्क केड़े हों दिया इन्पूट टास्क केड़े हों दिया यह दिवारे भी आपका गल कर दिया जदों आपका गल करिये कि input task दी option आ नों वेख दिया learners read a story in groups of five एक learner ने एक story read किती है option नमबर बी चले लगया हुया learner write a dialogue for scared to be enacted in an event मतलब कि ओने एक dialogue write किता learner ने option नमबर सी चले लगया हुया learners enact a role play on the issue of climate change की learner जड़ा सी ओने एक की किता यह उने एक role play किता climate change दे शूते या फिर option बड़ी learner ask question to understand the ideas of the talk they listen to एदे वेच की किता learner ने मतलब होते तो question बगरा मतलब की किते उने question पुछे समझे मतलब एदे वेच भी उने active काम कीता है ते एदे वेच दसो की जवाब होगा जोदो आपका गल कर दिया इस प्रशन दी एदे वेच ना ने input based task पुछे होया तो अन्नों यह पता होना चाहिए दा input based task होंदा है एक output based task होंदा है output based task जिम्यकी तो अटाकी हो सकता है output based task के वेच तुसी writing कर सकते हों एंड speaking कर सकते हों एदे वेच वेच वेख लो writing ते speaking किते किते हैं option number B, C, D इना तिनना वेच वेच वेखो B दे वेच कहा होया कि मतलब वो write कर रहे हैं मतलब कि ए ता output based task होंगया option number C वेच उन्हें role play कीता एदे वेच वे बच्चा बोल रहा प्रफॉर्म का रहा एदे वी output based task होंगया D नर्धी वेच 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 वेख लेचा कहुद हैं question जड़े से कही उन्हानों understand कर रहा है मतलब उन्हानों की कर रहा C question वेच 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 वेफ़ आउट पुट ही दे रहा इस दिन आड़ ही आपा चाल देयां, एदा तुसी option लगा लियो, option number A ते आपा वेख देयां, अगला प्रशन, which of the following is not a concept from language education, कि एदे विच केड़ा जड़ा है, concept है नही, language education दी जदू आपा गाल कर देयां, grammar translation method, या फिर option number B, wavelength of sound, या फिर option number C, first language interference, या फिर option number D, error correction, दोस्तों जदों आपा language education दी गाल कर देयां, मैं तो आपनों एदा सही जवाब दस दा, तुसी पहला guess करो एदा की जवाब हो सकता है, ये देविसे जड़ा तोड़ा सही जवाब होगा, आपा ना बच्यानों English या फिर grammar वगरा आपट होन लगया, grammar translation method दी वी वर्तों कर देय आपा grammar ते देना हुंदा, and option number तोड़ा जेकर C वेख दियों ते आपा first language interference दा की मतलब हैगा, कि जदों बच्यान देवेचे जड़ी पाशा है कि मानलों आपा अंग्रेजी सखा रहे हैं थे, ओ देवेच पंजाबी को ज़्यादा interfere कर रही है, पंजाबी इंट्रिफेर कर पाव यह है कि बच्चे कई वार सारी पंजाबी नो ही translate करना शुरू कर देंदे हैं, बहुत सारी याँ प्रॉब्लम्स हों दिया ने बच्चे दी प्रिनसीशन है गया, विगड़ जान दिया, आपा ए देवेच ए गला कर दिया, option number D, आपा मेंली बच्चेयां दा जड़ा mistake करन्दा जड़ा pattern है गया, error करन्दा जड़ा pattern है, ओ notice कर दिया, ओ दिया, according आप दिया, प्लैंस बगरा बनो नहीं है, इन्हों आप error correction कहते हैं, ते ए देविसे जड़ा wavelength of sound हैगा, ए concept नहीं है का language education है, बाकि जड़ा तिन से गे A, C, ते D, ये दून, ए तिनने ही की है गया language education दी concept है गया, एथे तुसी टेक कर लो, option number तुसी बीन हो कर लो, टेक ते आपा इस दिन आड़ ही चाल दिया, अगले प्रेशन थी, अगला जड़ा प्रेशन है, जड़ा की second last question है, ते अनल पड़ो, एंड़ा जबाव दो, bilingualism affects our brain positively and enhance cognitive skills, this view of bilingualism is very different from the attitude towards bilingualism, during most part of 20th century, second language was seen as dash earlier, so, एदे वेच तो अड़ेटों की पुछा जा रहा है, एदे वेच बाइलिंग्वल दी एथे गल कीती जा रही है, बाइलिंग्वल दी जदों आपा गल कर देया, एदे वेच अपा बहु पाशावाद थे, बाइलिंग्वल दी जदों आपा क्लास वेच दो लेंग्विजेज दी वर्तों करते हैं, दो लेंग्विजेज दी वर्तों दे नाड़े दे वेच तो अड़ेतों, एभी पुछा जा रहा है, कि पहला जदों आपा दूजी पाशा दी गाल कार दे सेगे, यह सेटे लेंग्विजे दी, सेकन्ड लेंग्विज दी किमें वेख्या जान दा सेगा, जदों आपा सेकन्ड लेंग्विजे दी गाल कार देयां, कि बाइलंग्विजे अफेक्ट और ब्रेन पॉजिटिव ली मतलबू सक्रात्मक तरिके नाल अपने ब्रेन नोपर बाव जदों दुजी पाशनों की में वेख्या जान्दा सेगा एन अड़ेड असेट अ मोटिवेशनल फैक्टर दे अकोरडिंग या फिर एन इंटरफेरेंस अ हिंड्रेंस मतलब की एक बैरियर दे टाइप एनों वेख्या जान्दा सेगा कि एदेकार के प्रॉब्लम सारियाने सिखन दे वेच पाशानू या फिर हैपी कॉइंसिडेंस या फिर कॉज ओफ फिलियर इन लाइफ एदे वेच जेड़ा तोड़ा से ही जवाब होना है ऑप्शन नमबर बी इस दा राइट अंसर कि समझा रही है ऑप्शन नमबर तुसी बी नो करूंगे टेकते आपा इस दिन आली चाल दिया आज़ा दिया लास्ट प्रशन थे लास्ट प्रशन है ट्रांस लेंगवेजिंग ये ट्रांस लेंगवेजिंग जड़ा है एक की है एक जडिक टर्म देती होई है रियंफोर्स दादेशिनली दिफाइड लेंवेज बांडरी जा फिर ऑप्शन नमबर बी चालेंजे जड़ा देशनल कल्चुरल दिफाइड लेंवेजिंग डालकर दियां ट्रांस लेंगवेजिंग देवेच न आपका जदो क्लास वेच दो दो पाशा में दी सम्झलो गाल कर रहे हैं इन्हों की कह सकते हैं कि जदो आपका एक पाशा दे जडी वर्तो है किया और दूसरी पाशा वेच कर रहे हैं हैं रहे हैं कि आपको जडियां हो रहे एक्जामब्लस लाए सक्क देवेच जबंब की कर सकते हैं जडियां ट्रांस लैन्वेजिंग किया जदो आपन्पार चैलेंज्डाग तर्दीशनल क्ल्सुरिल डवाइट लाइज बांवेज बॉनडरी गया इस रिलेलेटिवली नीउ यह हैंगी निव टर्म ओल्ड एज प्रैक्टिस देवेच जवें कि आपा स्विचिंग नहीं करते हैं लैंग्वेज देवेच कदू आप पंजाबे चप्टाओना शुरू करता कदू आप इंग्लिश वेच चप्टाओना शुरू करता मतलब सिचुएशन दे सिंग दा नाम दिन नहीं मतलब कि मंटी लिवेजम वी तुसी नूं कहा साकते हो कि जदो तुसी बहुत पाशावाद नूं एजा रिसूर्स क्लास वेच यूज कार रहे हो मतलब कि ट्रांस लैंग्वेजिंग दे काफी साधे बैनेफिट भी हुन देया सो ऑप्शन नमबर से कि तुसी ऐसे तरग के नाल ही सेक साकते हो बट आज काल दे टाइम वेच आपा इना चीजांदी वर्तों भी गर साकते हैं सो ऑप्शन नमबर तो अड़ा भी जवाब होगा जी सही एड़ इस दिन आल ही आपा इस क्लास नूं कर दिया खतम तो अड़े दसां वीच वेच क्लास नूं कर दिया खतम थैंक यू सो मच पर वाजिंग गड़ ब्लेस युवाल